नमस्कार, Nutrition Science के इस सेशन में मैं कपिल कपूर आपका स्वागत करता हूं। हम जानते हैं कि प्रोटीन, विटामिन, मिनरल्स और फाइबर, इन सब का उचित मात्रा में सेवन अच्छे स्वास्थ्य के लिए बहुत जरूरी है। लेकिन इसके अलावा भी एक ऐसा पोषक तत्व है जो संपूर्ण शरीर, हृदय, त्वचा व घुटने के जोड़ों के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है, और वो पोषक तत्व है ओमेगा थ्री। ऐसी कोई भी मुख्य शारीरिक क्रिया नहीं है जिसमें ओमेगा तत्वों का योगदान ना हो। ओमेगा पोषक तत्व फैट में पाए जाने वाले अत्यंत क्रियाशील तत्व होते हैं, जिनसे हमारे शरीर की विभिन्न प्रणालियां सुचारू रूप से काम करती हैं। यह अच्छे स्वास्थ्य के लिए भी जरूरी होते हैं। ओमेगा तत्व तीन प्रकार के होते हैं, ओमेगा थ्री, ओमेगा सिक्स और ओमेगा नाइन। ओमेगा के तीनों तत्वों में से ओमेगा थ्री पोषक तत्व स्वास्थ्य की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण होते हैं। ओमेगा सिक्स और ओमेगा नाइन तो आहार से हमें प्रचुर मात्रा में मिल जाते हैं, परंतु आधुनिक खान-पान के चलते ओमेगा थ्री की कमी एक गंभीर समस्या बन गई है। शरीर में भी यह प्राकृतिक रूप से नहीं बन पाता, जिसके कारण पिछले चार पांच दशकों में बीमारियों की एक बाढ़ सी आ गई है। हमारे आधुनिक आहार में न केवल ओमेगा तीन पोषक तत्वों की उपलब्धता घटी है, बल्कि वनस्पति तेलों का उपयोग भी जरूरत से अधिक बढ़ गया है, जिनमें ओमेगा सिक्स की मात्रा अधिक रहती है। आहार में ओमेगा थ्री की कमी व दूसरी ओर ओमेगा सिक्स की प्रचुरता के कारण असंतुलन बना है और इस असंतुलन के कारण मोटापा, हृदय रोग, डायबिटीज, एसिडिटी, डिप्रेशन, जोड़ों में दर्द और हड्डियों का भुरभुरा होना, इन जैसी गंभीर समस्याएं आधुनिक जीवन का एक अंग बन गई हैं। इन बीमारियों से बचने के लिए शरीर के विभिन्न अंगों और प्रणालियों का स्वस्थ रहना व ठीक से काम करना बहुत जरूरी है। इसलिए ओमेगा थ्री पोषक तत्वों को आहार में शामिल करना बहुत जरूरी है। ओमेगा थ्री सेहत के लिए बहुत लाभदायक है। यह लिवर के फैट को कम करता है, हड्डियों और जोड़ों को स्वस्थ रखता है, महिलाओं में मासिक धर्म के दर्द को कम करता है, मानसिक विकारों को भी कम करता है और पेट के मोटापे से होने वाली गंभीर समस्याओं के खतरे से हमें बचाता है।
ओमेगा थ्री के फायदों को देखते हुए यह कहना उचित होगा कि ओमेगा थ्री सचमुच सेहत का रखवाला है। इसके सेवन से आप कई तरह की बीमारियों से बचे रहते हैं। ओमेगा थ्री हृदय के स्वास्थ्य के लिए तो बहुत ही उपयोगी माना जाता है। ओमेगा थ्री बुरे कोलेस्ट्रॉल को घटाता है और अच्छे कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाता है। ये रक्त में पाई जाने वाली फैट को घटाकर रक्त वाहिनियों में फैट के जमाव और इन्फ्लेमेशन को घटाता है और उन्हें लचीला रखता है, जिसके कारण शरीर में रक्त संचार सामान्य बना रहता है। ओमेगा थ्री रक्तचाप यानी ब्लड प्रेशर को थामने और हानिकारक रक्त के थक्के बनने की, क्लॉट्स बनने की प्रक्रिया को कम करने में भी सहायक है। इन सब कारणों से यह हृदय रोग के खतरे को घटाता है। ओमेगा थ्री की कमी व अन्य कारणों से डायबिटीज जैसी गंभीर बीमारी का खतरा भी बढ़ता है, जिसमें शरीर में रक्त शर्करा का स्तर असामान्यता बढ़ जाता है। ओमेगा थ्री पोषक तत्वों का पर्याप्त मात्रा में सेवन डायबिटीज जैसी बीमारियों के खतरे को भी कम करता है। यह कमजोर इम्यूनिटी के कारण होने वाली समस्याओं को भी घटाता है। ओमेगा थ्री पेट के मोटापे को कम करने के लिए जाना जाता है और इससे होने वाली बीमारियों के जोखिम से हमें बचाता है। ओमेगा थ्री त्वचा की संवेदनशीलता और खुरदुरेपन को कम करता है। यह त्वचा को लचीला, मुलायम और नरम बनाए रखने में मदद करता है। ओमेगा थ्री पोषण की कमी से त्वचा के बेजान होने की समस्या को दूर करता है और त्वचा को तेज धूप से होने वाली क्षति, त्वचा पर असमय झुर्रियां और त्वचा के इन्फ्लेमेशन, इन सबको घटाता है। यह त्वचा के दाग धब्बे दूर कर उसकी चमक बढ़ाता है। ओमेगा थ्री के पर्याप्त सेवन से हम इसकी कमी से होने वाली बालों की क्षति और उनके असमय झड़ने से भी बच सकते हैं। ओमेगा थ्री आंखों की इन्फ्लेमेशन को भी घटाता है और आंखों के सूखेपन यानी ड्राई आइज की समस्या से हमें बचाता है और आंखों में नमी बनाए रखता है। बढ़ती उम्र के साथ आहार में पर्याप्त ओमेगा थ्री पोषक तत्व ना होने और इनके अवशोषण की कमी के कारण जोड़ों में दर्द होना भी एक आम समस्या है।
ओमेगा थ्री घुटने और जोड़ों के स्वास्थ्य के लिए भी लाभकारी है। यह जोड़ों में लचीलापन और गतिशीलता बढ़ाता है और हड्डियों को कमजोर और भुरभुरी होने से बचाता है। इन सभी समस्याओं से बचने और स्वस्थ रहने के लिए जरूरी है कि हम प्रोटीन, विटामिन, मिनरल्स और फाइबर जैसे पोषक तत्वों के साथ-साथ ओमेगा थ्री पोषक तत्वों का सेवन भी पर्याप्त मात्रा में करें। दुर्भाग्यवश भारतीय आहार में ओमेगा थ्री की पर्याप्त मात्रा नहीं होती और इसकी पर्याप्त मात्रा ना होने के कारण यह और भी आवश्यक हो जाता है कि इन्हें हम किसी बाहरी स्रोत या सप्लीमेंट के जरिए लेते रहें। अगर ओमेगा थ्री सप्लीमेंट्स स्वास्थ्य के लिए इतना ही लाभकारी है तो यह भी जरूरी है कि हम जो सप्लीमेंट्स ले रहे हैं वह शुद्ध और अच्छी गुणवत्ता वाले हों। ज्यादातर ओमेगा थ्री के सप्लीमेंट्स मांसाहारी स्रोत से तैयार किए जाते हैं, इसलिए इनमें समुद्र के पानी में घुले विषैले तत्व आ सकते हैं जो स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो सकते हैं। आमतौर पर ओमेगा थ्री के सप्लीमेंट्स सॉफ्ट जेलेटिन कैप्सूल में बनते हैं जो जानवरों की हड्डियों के चूरे से, आपने बिल्कुल सही सुना है, जो जानवरों की हड्डियों के चूरे से बने हुए होते हैं। अब शाकाहारी लोगों के लिए ऐसे कैप्सूल लेना तो असंभव ही होगा, इसलिए यह जरूरी है कि ये कैप्सूल शुद्ध, शाकाहारी और अच्छे स्रोत से बने हों और कैप्सूल में मौजूद तैलीय पदार्थ रिसना नहीं चाहिए। यह भी जरूरी है कि ऐसे कैप्सूल लेने में आसान हो और बदबू रहित हो। एक अच्छा ओमेगा थ्री का सप्लीमेंट शुद्ध, शाकाहारी और विषैले तत्वों से रहित होना चाहिए और शाकाहारी कैप्सूल के रूप में ही होना चाहिए। आइए अब जो आज हमने सीखा उसको प्रश्नों और उत्तर के माध्यम से दोहरा लेते हैं। पहला महत्वपूर्ण प्रश्न, ओमेगा थ्री हृदय के स्वास्थ्य के लिए कैसे लाभदायक है? बड़ा महत्वपूर्ण प्रश्न है। इसका उत्तर है कि ओमेगा थ्री बुरे कोलेस्ट्रॉल और रक्त में घुली फैट को घटाता है।
ओमेगा थ्री अच्छे कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाता है। ओमेगा थ्री रक्त वाहिनियों में फैट के जमाव और इन्फ्लेमेशन को घटाकर इन्हें लचीला बनाता है और ओमेगा थ्री रक्तचाप को थामने और हानिकारक रक्त के थक्के बनने की प्रक्रिया को घटाने में मदद करता है। समझ गए आप? अब अगला प्रश्न, हृदय को स्वस्थ रखने के अलावा ओमेगा थ्री पोषक तत्वों के सेवन के क्या अन्य लाभ हैं? उत्तर यह है कि हृदय को स्वस्थ रखने के अलावा ओमेगा थ्री के पर्याप्त सेवन से हमारी मानसिक कार्यक्षमता और याददाश्त बनी रहती है। आंखें स्वस्थ, नम और दृष्टि अच्छी रहती है। जोड़ और हड्डियां मजबूत रहते हैं, दर्द नहीं होता। त्वचा स्वस्थ और चमकदार बनी रहती है। बाल घने, मजबूत और मुलायम रहते हैं। नाखून स्वस्थ रहते हैं और अंत में हमारी इम्यूनिटी भी बढ़ती है। देखा आपने, ओमेगा थ्री हमारे स्वास्थ्य के लिए कितना जरूरी है और इसके सेवन के कितने लाभ हैं। ये सब आप अच्छे से समझ लीजिए, क्योंकि आपको सबको ओमेगा थ्री के लाभों के बारे में समझाना है। तो अब हम मिलेंगे Nutrition Science के अगले सेशन में। धन्यवाद।